Hello everyone, welcome to Sleepy Classes. कैसे हैं आप लोग? होपफुली अच्छे होंगे। तो आज कवर करेंगे फाइव मिनट्स में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़। और न्यूज़ क्या है कि minister of state for personnel public grievance and pensions जो डॉक्टर जितेंद्र सिंह हैं, उन्होंने थर्टीन जून 2022 को second edition of national e governance service delivery assessment report, basically एक रिपोर्ट है जिसका 2021 वाला जो वर्जन है उसको रिलीज़ किया। ठीक है, ये ध्यान रखिए ये सेकेंड एडिशन है, इसके पहले जो है 2019 में इसको एक बार ऑलरेडी रिलीज़ किया गया है। अब इसके बारे में थोड़ा सा जानते हैं क्या। देखिए NeSDA जो है, ये जो e governance service delivery assessment report है, बेसिकली ये क्या करता है, ये किया जाता है कि जितने भी स्टेट, यूटीज़ या सेंट्रल मिनिस्ट्रीज़ के जो पोर्टल्स हैं, जो आप जो ई सर्विस डिलीवरी पोर्टल्स हैं या फिर जो ई ई सर्विस डिलीवरी का जो उनका मोड है वो कितना इफेक्टिव है, इसको इसमें असेस किया जाता है। ठीक है, और इस पर बेस उनको स्कोर दिया जाता है, रैंकिंग दिया जाता है। तो इसी कारण ये आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। ठीक है, इसके अलावा ये रिपोर्ट जो है कुछ सजेस्ट भी करता है रिफॉर्म्स की, जैसे स्टेट्स को ये रिफॉर्म करना चाहिए तो उनका जो है e governance service delivery increase मतलब इंप्रूव होगा। वहीं आपको यूटीज़ को भी करता है और सेंट्रल मिनिस्ट्रीज़ को भी करता है। चलिए अब थोड़े से इस रिपोर्ट के बारे में अच्छे से जानते हैं। सबसे पहले देखिए इसको कंस्टिट्यूट कब किया गया था, इस असेसमेंट प्रोसेस को NeSDA को ट्वेंटी नाइनटीन में। ठीक है, और ये क्या है, एक बाइनियल असेसमेंट है। बाइनियल का मतलब क्या हुआ कि आपके दो साल में इसको एक बार किया जाता है। तो ट्वेंटी नाइनटीन में हुआ था, उसके बाद इसको ट्वेंटी ट्वेंटी वन में जो है वो प्रिपेयर किया गया। ये किसके द्वारा किया जाता है, तो department of administrative reforms and public grievances D A R P G, और ये आप जानते हैं किसके अंदर आता है, जस्ट हमने देखा मिनिस्ट्री ऑफ पर्सनल। अब इसको जो क्या है, बेसिकली इसको मैंडेट मिला हुआ है कि ये जो है इस असेसमेंट के थ्रू जो है बूस्ट करे e governance in the country, क्योंकि आप जानते हैं अब egovernance के बिना जो है वो कंट्री का जो है डेवलपमेंट काफ़ी स्लो हो जाता है, क्योंकि जो सर्विस डिलीवरी होती है गवर्नमेंट की उसको बहुत फास्ट होने का ज़रूरत है, चाहे वो आपका सिंगल विंडो क्लियरेंसेज हो या फिर आपका कोई अगर जो आपको सोशल वेलफेयर के लिए जो स्कीम्स होती हैं उसका इम्प्लीमेंटेशन हो, तो वो सारा जो है अब थ्रू egovernance होता है। अब चलिए आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा। देखिए जो इसमें जो सेक्टर्स कवर किया गया, जो असेसमेंट में जो ये असेसमेंट किया गया, तो इसमें देखा गया कि किस किस सेक्टर का सर्विसेज को हम लोग इंक्लूड करेंगे। तो टोटल यहाँ पे सेवन सेक्टर्स थे जो कि लिए आपके लिए आपके लिए इंपॉर्टेंट है। पहला था आपका फाइनेंस, दूसरा था आपका लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट, उसके बाद तीसरा है एजुकेशन, उसके बाद है local governance and utility services, उसके बाद है social welfare, environment and last है आपका टूरिज्म सेक्टर्स। तो ये सारे सेक्टर्स में देखा गया, ये सब सेक्टर्स हैं, ब्रॉड सेक्टर्स हैं, इसके विद इन गवर्नमेंट बहुत सारे सर्विसेज प्रोवाइड किए थे। मतलब करीबन अगर आप बोलेंगे तो 56 सर्विसेज या उससे भी ज़्यादा जो है इसको असेस किया गया, लेकिन जो सेक्टर्स थे वो यही सारे सेक्टर्स को देखा गया। अब इसके बाद हम लोग देखते हैं, देखिए जो यहाँ पर जो पोर्टल्स होते हैं, चाहे वो स्टेट के हो, यूटी के हो या फिर आपके सेंट्रल गवर्नमेंट के हो, तो इसमें दो इसके इसमें पोर्टल्स को दो कैटेगरी में डिवाइड किया गया। एक तो होते हैं आपके जो आपको पता है जो सिंगल विंडो पोर्टल्स होते हैं, जहाँ पर आप जाके सारा काम जो है एक ही पोर्टल पर करा सकते हैं।
ये आपका यूटी का भी होता है, स्टेट का भी होता है, सेंटर का भी होता है। तो इसको जो ये वाला जो सिंगल विंडो वाला पोर्टल होता है, इसको किस क्राइटेरिया पे असेस किया गया है? तो इसमें किया गया है accessibility, content availability, ease of use and information security and privacy, ठीक है। तो ये सारे क्राइटेरिया रखा गया है फॉर सिंगल विंडो पोर्टल्स, ठीक है। जो जैसे आपका सेंटर का आपने देखा होगा सिंगल विंडो क्लियरेंसेज होता है, स्टेट का होता है, यूटी का होता है, तो इसको किस पे असेस करेंगे? ये पोर्टल्स को हम लोग किन किन क्राइटेरियाज पे असेस करेंगे? Accessibility, content availability, ease of use and information security and privacy, ठीक है। इसके अलावा कुछ सर्विस डिलीवरी पोर्टल्स होते हैं जिसमें आपको क्या होता है कि सर्विस के बारे में इंफॉर्मेशन बताया जाता है कि ये क्या होगा, इसमें क्या है, आप कैसे अवेल कर सकते हैं। तो इस तरह के इस, इस, इसको जो है सेकंड कैटेगरी ऑफ पोर्टल रखा गया है। और इसमें जो है इसको कैसे, इसको किस क्राइटेरिया पे असेस किया जाता है? End service delivery, integrated service delivery and status and request tracking, ठीक है। तो आपने समझा कि पोर्टल्स को भी दो कैटेगरी में डिफाइन हम लोग डिफाइन कर दिए, एक है आपका सिंगल यूसेज और एक है आपका सर्विस डिलीवरी पोर्टल्स। अब इसमें थोड़ा सा फाइंडिंग्स देख लेते हैं, क्योंकि रिपोर्ट में जो है ऑब्वियसली बताया गया है कि किस स्टेट, यूटी या सेंट्रल मिनिस्ट्री ने जो है अच्छा काम किया है, तो इसको जो है उन्होंने अपने रैंकिंग के हिसाब से बताया। देखिए रैंकिंग ऑफ, और सबसे पहले कैटेगरीज भी आपको बताते हैं, इसमें कैटेगराइज ऐसे किया गया है। देखिए एक तो आपको north eastern and hill states divide कर दिया गया है, उसके बाद जो स्टेट्स बचते हैं उसको रिमेनिंग ग्रुप ए और रिमेनिंग ग्रुप बी में डाल दिया गया है, और इसके अलावा आपके यूटीज हैं। अब इसमें अगर हम, हम लोग सबसे पहला वाला देखें कि सिंगल यूज पोर्टल जो है उसमें सबसे अच्छा जो है रैंकिंग किसका है नॉर्थ ईस्ट और हिल स्टेट्स वाले कैटेगरी में, तो वो आता है नागालैंड का। वहीं अगर रिमेनिंग स्टेट्स में ग्रुप ए में देखें तो केरला का है जो सिंगल विंडो पोर्टल के लिए है, और ग्रुप बी में देखें तो उड़ीसा का है, और यूटी का बात करें तो हम लोग जे एंड के है जो कि अभी न्यू, अभी नया बना यूटी है, फिर भी जो है उसको यहाँ पर रखा गया है। उसके बाद देखिए ranking of state and UT services portal, हमने बोला कि एक जो दो, दो सेकंड कैटेगरी था पोर्टल का जो बेसिकली सर्विस का इन्फॉर्मेशन उसका डिलीवरी को ट्रैक करता है, वैसा जो पोर्टल्स होता है उसमें से है नॉर्थ ईस्टर्न और हिल स्टेट में मेघालय को टॉप है, रिमेनिंग ग्रुप ए वाले में पंजाब है, राजस्थान है और यूटी में अगेन जे एंड के है, ठीक है। अगर हम लोग सेंट्रल मिनिस्ट्रीज की बात करें, जो सेंट्रल गवर्नमेंट का जो पोर्टल्स होता है उसमें कौन से मिनिस्ट्री टॉप पर है, तो वो है होम अफेयर्स, ठीक है। और वहीं पर अगर आप मतलब ये सिंगल विंडो की बात करें और अगर सर्विस की बात करें तो उसमें आता है आपका finance central public procurement portal, जिसको सी पी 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 बोलते हैं, ठीक है। तो ये आपके लिए इंफॉर्मेशन इंपॉर्टेंट था। इसमें इंपॉर्टेंट क्या क्या था कि आपके किस सेक्टर्स को कवर किया है, उसके बाद पोर्टल्स को किस तरह से कैटेगराइज किया गया है, और उसके बाद जो है इसमें रैंकिंग्स क्या है, इस पर बेस आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक थैंक यू।